वेलकम बैक तू माई यूट्यूब फैमिली आपका फिर से स्वागत आपके अपने चैनल से फोरम में तो उक्सफोर्ड यूनिवर्सटी के कुछ फ्री सर्टिफाइड ऑनलाइन कोर्से से जिपको आपको जरूर देखना चाहिए और करना चाहिए और आपको पता है उक्सफोर्ड यूनिवर्सटी टॉप यूनिवर्सटी में आती है वर्ल्ड रैंकिंग में तो आपको सिंपली गूगल पर टाइप करना है उक्सफोर्ड ह तो आपको पहला लिंक जो मिलेगा www.oxfordhomestudy.com उसमें आपको क्लिक करना है तो आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे है ओके एक एस एक्सवाड होंस तुडी संटर इन्होंने कुछ अपने फ्री सर्टिफिकेट कोर्स प्रोवाइड करें हम लोगों के लिए लिंकाले एट प्रेजेंट अवर देंज ओफ आउट स्टैंडिंग फ्री कोर्स इंखलूट्स आपको कौन कौन से फ्री कोर्स मिलें मैं आपको इक बार बता देदा हूँ, free business management course, free construction management course, free customer service course, free event management course, free fashion design course, free hotel management course, human resource management course, internet marketing course, management course, project management course, public relation course, supply chain management course, starting on online business, risk management, travel tourism, accounting and finance, teaching assistant, bookkeeping, diet and nutrition and many more, इसमें आपको digital marketing का भी मिला है, free digital marketing course, social media marketing course, cyber security course, life course, तो यह आपको बहुत सारे course मिलने होने हैं, आपको COVID-19, coronavirus का भी free courses, आपको यहाँ पे यह लोग दे रहे हैं, तो यह बिल्कुल free है, और बहुत ही अच्छाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचा अच्छी university है, Oxford University और इसमें लिखा है, 100% free courses online with certificate, आपको इसका certificate भी मिलेगा, तो आपको इस course में जरूर इनलोन करना चाहिए, और मैं आपको पूरा process बताने जा रहा हूं कि इसमें आपको कैसे enroll करना है, और कैसे इस course को start करना है, तो जब आप इस वाले home page में आएंगे, त like मेरे को marketing course करना है, आपको accounting and finance course करना है, कोई भी आप course कर सकते है, like मेरे को, मेरे को लेना है, free digital marketing course, okay, तो मैं इस वाले course में आता हूं, free digital marketing course में, इसको मैंने click कराए, तो अब जो interface आएगा, वहाँ से यह आपकी detail पुछेगा, आपको login करना होगा, आपको इस course के बारे में इसमें लिखा है, digital marketing short course, start out free course, इसमें पूरा लिखा हुआ है, 20 गंटे का course है, there is no entry requirement, ongoing यह चल ला है, आपको भी भी कर सकते है, course overview आपको दे रखा है, course syllabus इसमें आपको दे रखा है, internet marketing, popular strategy, web designing development, affiliate program, email marketing, social media और SEO, और यहाँ पे payment option है, तो payment option कुछ होगा नहीं क्योंकि यह course free of cost है, okay, तो इसको start में करता हूँ, start your free course, मैंने यहाँ पे click कर आए, ऐसे आप कोईसा भी course कर सकते है, और आपको चाहिए जितने course करने है, उसमें आप enroll कर सकते है, मैं बस आपको एक example लेकर बता रहो, कि अगर आपको digital marketing का course करना है, तो आपको यह करना होगा, तो मैंने click कर स्टार्ट और free course में, तो बेसके लिए अभी दिखा रहा है, this site can't be reached, शायद कुछ connection problem है, मैं इसको फिर से refresh करता हूँ, फिर देखता हूँ, इसे cash हो करता है, हाँ तो guys, आपको यह वाला interface खुल के आ जाएगा, जो आपको ले जाएगा e-learning college.com, आपने आपको ले जाएगा जाएगा, जिसमें about us, sign in and join me करके लिखावा है, bring your application, begin your application, sorry, तो यहाँ पर आप इसमें अपना पूरा बनाएंगे, आप इसमें डालेंगे, title, first name, last name, email, repeat email, और आपको इससे start करना है, तो आपको मैं इसमें नहीं, आपको मैं direct join me करके, मैं show कर दे रहा हूँ कि आपको कैसे login करना है, तो जैसे लिखा है, you need to remember the email address and password you created, आपको यह यादी रखना है, तो basically मैं यहाँ पर join me कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर अपनी detail भर देता हूँ, fill कर देता हूँ, और उसके बाद, यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, तो मैंने अपनी सारी details fill कर दी है, अब मैं मैं आपर next करता हूँ, next करने के बाद देखते हैं कि इसमें कौन सा interface open होता है, तो basically यह वाला interface open हो गया, welcome to e-learning college, ठीक है, तो यह आपको account है, तो यहाँ पर आपको my course में, आपको जो है, वो आपको सारे course मिल जाएंगे, basically मैंने भी कोई की course enroll नहीं करा है, तो enroll for another course में click करू तो यहाँ पर यह सारे courses आजाएंगे, ठीक है, जैसे मैं देखो करना था, digital marketing का, कोई सा भी आप course ले सकते हो, कितने सारे, आपको सारे course करने, सारे करने, जैसे digital marketing का course करना है, तो मैं आपको enroll now में click करूंगा, student instruction, आपको इस instruction में साएंगे, आपको उसमें apply करना है, basically, you are already enrolled this course, तो आपको यहाँ करना है, कि यह बता रहा है कि मैं इस course में already enrolled हूँ, देखिए, यहाँ पर आएगे digital marketing, आपको और कोई course करना है, तो enroll for another course, आपको जैसे करना है, मैं जैसे बताता हूँ आपको, कि यहाँ से आपको करना है, social media marketing, okay, short course है, तो मैं यहाँ पर enroll now में click student instructions, यहाँ पर apply करेंगे, तो लिखाएगा, you are already enrolled in this course, okay, ठीक है, मतलब यह आप enroll अभी आपने करा है, ठीक है, तो यहाँ पर आप जितने भी course enroll करेंगे, यह सारे course आजाएगे, तो यहाँ पर आपको एसस करने के लिए, यहाँ पर आजाएगा, start date है, target date और competition date कुछ नहीं ह दिखा रहा है, आप यहाँ पर access course करेंगे, तो जब आप यहाँ करेंगे, तो यह आजाएगा, what is digital marketing, okay, तो यहाँ से आ रहा है, इसमें download करने का, तो यहाँ से आप download कर लेंगे, तो वो आप पूरा पडल हो गए, ठीक है, जो भी PDF होगी, उसके बाद assignment, ठीक है, यहाँ पर helping material, recommended reading, assignment, feedback, तो यहाँ पर सारा आप, जैसे मैं इसको download कर लेता हूं, तो यहाँ पर मैंने download किया, तो एक PDF फाइल जो है, वो download हो जाएगी, और वो आपको पूरा पढ़ना है, उसके बाद जो आपको assignment मिलेगा, वो करना पड़ेगा, उसके बाद, करने के बाद, जब आप certificate आजाएगा, उसको आप download भी कर सकते हो, basically, और सबसे इच्छी बात आपको यह पता है, कि जैसे यह digital marketing का course मैंने लिख लिया, तो यहाँ पर tutor name, मैंला हमको कौन पढ़ा रहा है, ऐसान महमूर जी जो है, वो हमारे teacher है, इस course के लिए, तो basically यह download हो रहा है, यह download हो जाए, फि कर लेता हूं, तो यह देखिए, यह मेरा पूरा digital marketing का course हो है, वो 5 pages का है, 5 pages का course यहाँ पर download हो गया है, लिखा है, by the end of the unit, the learner will be able to determine how to internet marketing strategy fit with your overall marketing plan, तो आपको यह पूरा, आप पढ़ लोगे, जब आप पढ़ लोगे, उसके बाद यहाँ पर आओगे, यहाँ पर assignment का option आगा तो यहाँ पर वही download, helping material, recommendation reading and this one, तो assignment feedback, तो यहाँ पर आपको यह open कर लेना है, तो what is digital marketing, यह है assignment one, यहाँ पर 1010 marks के 3 questions है, जिसको आपको solve करना है, जब आप इसको solve कर लोगे, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर upload assignment में, upload assignment में, आप यहाँ पर assignment number, select करोगे, इसके बाद इसके बाद आप कर दोगे, इसको send हो जाएगा, यहाँ पर आप क्लेम करोगे, यहाँ पर आप क्लेम करोगे कि हमारा यह course हो गया है, तो digital certificate जो price of short course, certificate level course and diploma level course, so basically यह price है, but यह बिल्कुल free है, इसमें आपको कोई भी रुपय नहीं देने पड़ेंगे, क्योंकि यह जो course है, यह free of cost चल ला है, तो इसमें आपको नहीं, अगर आपको paid course करते हो, तो इसके लिए यह पूरी formality है, तो आपको direct download certificate and letters में आओगे, वहाँ पर आपको पूरा यहाँ पर download देखिए, आ रहा है, short course, download, यहाँ पर आपको download option में आप आओगे, तो यहाँ पर आपक my course में आपको select करना है, कि आपको कौन सा course करना है, और वो आपका हो जाएगा, तो बहुत सारे courses है, Oxford University से regarding, उससे related है, आपको certificate मिलेगा, उसमें Oxford University का नाम होगा, this is very big चीज, बहुत बड़ी चीज है, तो आप इस courses को ज़रूर करो, जो भी आपको समझ में आता है, जो भी आ allotment ही है, जो आपका आगया, यह allotment आगया कि सिर्धार निगमने यह वाले course में allotment गया, short course में, ठीक है, तो बिसके लिए क्या है, यह आपका एक letter है, जिससे आपको confirmation है, ठीक है, तो इसी तरह से आपका registration number पूरा ऐसा नहीं है, कि कुछ भी उल्टा सीजा है, नहीं, बिल